बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी? शिवसेना के बारे में अभी तक तो सबकी सोच यही है कि कब तक सत्ता बचेगी, ये किसी को नहीं पता, पर सरकार जाएगी अवश्य। अब जब सरकार के जाने की बात आई ही है तो बता दें कि इस बार राजनीतिक दृष्टि से इतर एक वर्ग और है जिसने अपनी गर्दन बचाने के लिए उद्धव जाप शुरू कर दिया है, और ये कुनबा है Bollywood. नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। मैं पद्माश्री शुभम आपको बताऊंगी कि क्यों उद्धव ठाकरे की सरकार जाने की अटकलों पर Bollywood ने अपना विधवा विलाप शुरू कर दिया है। ये स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगा है कि Devendra Fadnavis की सत्ता वापसी से Bollywood बहुत बुरी तरह से डर के माहौल में है। दरअसल जब से एकनाथ शिंदे के बगावती सुर महाराष्ट्र की राजनीति में गुंजायमान हुए हैं, तब से ही Bollywood के नौटंकीबाजों के पेट में मरोड़े उठने लगी हैं। इस क्रम में सबसे बड़ा दुख यही है कि राज्य में Devendra Fadnavis के नेतृत्व वाली भाजपा सरकार की वापसी इन सभी के लिए दुख का कारक बन चुकी है। ये डर इसलिए भी स्वाभाविक है क्योंकि मुंबई नगरी में जाम और दाम दोनों ही बड़ी मात्रा में अपनी जगह बनाए हुए है। जाम में न केवल मदिरा बल्कि ड्रग्स और नशीले पदार्थों की भी भरमार है। अब ड्रग के अत्यधिक उपयोग के लिए बदनाम Bollywood की ये बिरादरी अपने कर्मों से बचाव और कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए खुले में आकर उद्धव ठाकरे सरकार की सलामती की दुआएं मांग रही है। Twitter पर इन दिनों जितना उद्धव ठाकरे की सरकार बचाने के लिए प्रार्थना सभाएं चलाई जा रही हैं, उससे ये प्रतीत हो रहा है कि सरकार बचाने के लिए भगवान से जितनी प्रार्थना ठाकरे परिवार नहीं कर रहा होगा, उससे ज्यादा तो Bollywood का ये गुट कर रहा होगा। ये यूं ही नहीं हो रहा है। यदि Devendra Fadnavis की सरकार वापसी होती है तो कई लंबित मुद्दों पर कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी, जिस पर महाविकास अघाड़ी सरकार ने ताले जड़ दिए थे। जिन प्रमुख मुद्दों पर सरकार का डंडा चलने के पूरे आसार हैं वो हैं नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के अधिकार उन्हें पुनः मिलेंगे ताकि वो कठोरतम कार्रवाई करने के लिए स्वतंत्र हो। ऐसे में दीपिका पादुकोण से लेकर रिया चक्रवर्ती, करण जौहर से लेकर वरुण धवन, सभी पर नकेल अवश्य कसती दिखेगी, क्योंकि इन सभी पर निरंतर ही ड्रग्स संबंधी आरोप लगते आए हैं। मात्र ड्रग्स पर कार्रवाई ही एक अंतिम कार्रवाई नहीं होगी। प्रसिद्ध अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की रहस्यमयी मौत पर भी जांच को पुनः शुरू किया जा सकता है, जिसमें इसी अघाड़ी सरकार ने अड़चनों का अंबार खड़ा कर दिया था। मात्र सुशांत सिंह राजपूत ही क्यों, उनकी पूर्व मैनेजर दिशा सालियान की मौत पर भी उचित जांच नहीं हो पाई थी। चूंकि आदित्य ठाकरे का नाम भी इससे जुड़ा था, इसलिए जांच में कोई बड़ी कार्रवाई दर्ज नहीं की गई। Devendra Fadnavis सरकार की वापसी के बाद इस केस को भी पुनः जांच के लिए डाला जा सकेगा। अब Devendra Fadnavis सरकार की वापसी का डर इतना है कि Bollywood के एक नौटंकी बाज समूह ने तो अघाड़ी सरकार बच जाए इसकी प्रार्थनाएं शुरू कर दी हैं। जिस Bollywood का राजनीति से कोई सरोकार नहीं था, वो Bollywood अब खुलकर उद्धव उद्धव कर रहा है, क्योंकि उसे पता है कि ठाकरे के जाते ही उनकी गर्दन कानून के दायरे में आनी शुरू हो जाएगी। Bollywood के निर्माता, निर्देशक से लेकर अभिनेता, अभिनेत्री तक सभी तबकों से ट्विटर पर उद्धव ठाकरे की सरकार सलामती की प्रार्थना की बरसात हो रही है। सिमी ग्रेवाल, गौहर खान, पूजा भट्ट, उंगली विशेषज्ञ स्वरा भास्कर, पत्रकार सागरिका घोष और ऐसे अनन्य नाम हैं जो Devendra Fadnavis सरकार की वापसी से डरे मरे जा रहे हैं। जनहित में कुछ न बोलने वाले इस Bollywood के कुछ तत्व अब अपनी जान बचाने के लिए राजनीति राजनीति खेलने तक को तैयार हो गए हैं। पर कितना कुछ भी कर लें, बकरे की अम्मा कब तक ही खैर मनाएगी। अंततः Bollywood के गुर्गों का हाल कुछ ऐसा हो गया है।
एक दिन बिक जाएगा माटी के मोल, जग में रह जाएंगे प्यारे तेरे बोल।